आँखों से।
दिल्ली के द्वारका सेक्टर 13 में स्थित कैफे दी मिलानो में ग्रे प्रोडक्शन के द्वारा प्रेस वार्ता का आयोजन हुआ। इस प्रेस वार्ता में ग्रे और shristi उपस्थित हुए, जिन्होंने मीडिया के माध्यम से अपने नए गाने तुम और मैं को लेकर बातचीत की। दोनों ने अपने इस गाने के एक्सपीरियंसेस को बताते हुए कहा, गाने की शूटिंग ऋषिकेश में हुई थी और हम दोनों को ही गाने में काम करके अच्छा लगा और जिस तरह लोगों ने भी इस गाने को इतना पसंद किया है तो हमें उम्मीद है कि आगे भी इसी तरह आप लोगों का साथ मिलता रहेगा।
Perfect shot and काफ़ी एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा हम लोगों का वहाँ पर, अपार्ट फ्रॉम गर्मी। <laughs>
जी, तो जब से आप इस गाने की तैयारी कर रहे थे, ठीक है, गाने की शूटिंग सिर्फ ऋषिकेश के अलावा कोई और कहीं और भी हुई है, गाने के बोल क्या होंगे?
गाने के बोल मैं पहले आपको बता देता हूँ, तुम और मैं, और ये एक सॉन्ग इस तरीके का सॉन्ग है जिसमें एक ट्विस्ट है, तो वो आपको पता चलेगा जब आप वीडियो देखोगे, एट the end आपको पता चलेगा। It's a very unexpected twist in the song. और इसके अलावा कहीं पे शूट हमने किया नहीं है, मेरे ख्याल से ऋषिकेश में किया।
ऋषिकेश में ही हुआ।
Would you like to add on something
No, you carry.
कि about your experience about the song?
मेरा Experience तो अच्छा था वहाँ पे। मैं ऋषिकेश पहली बार गई थी गाने के शूट के टाइम पे ही, मैं फर्स्ट टाइम ऋषिकेश विज़िट की। मुझे बहुत अच्छा लगा वहाँ पे।
वो मैं चाहता हूँ कि आप ऑडियंस को वो वाला एक्सपीरियंस ज़रूर बताएं कि there is a shot in the last sequence जहाँ पे मैं येलो शर्ट में हूँ और आप येलो साड़ी में हैं, तो वो साड़ी के साथ जो स्ट्रगल था, वो स्ट्रगल के बारे में एक बार ऑडियंस को बताएं, because I really want them to know कि कितना हार्ड होता है एक एक्टर के लिए शूट करना।
हाँ, हाँ, एक्चुअली हाँ,
<laughs> तो प्लीज़ बताएं।
हाँ, एक्चुअली हवा बहुत तेज़ चल रही थी और मैं पल्लू बार-बार सँभाल रही थी। हाँ, पल्लू
मैम, आप दोनों से मैं बिहाइंड the scene की बात करूंगा। काफ़ी स्ट्रगल रहता है, जैसा आपने मुझे बताया, एक गाने को रिलीज करना, जब हम उसको पर्दे पे देखते हैं तो वो एक पूरा एडिट होकर निकलता है। उससे पहले की बात करूं मैं, एक तो इतनी गर्मी थी वहाँ पे, पसीने छूट रहे थे, आप दोनों का तालमेल कैसे बना था पूरा?
बहुत <laughs> बहुत ही अमेजिंग सवाल है ये। ये तालमेल एक्चुअली हमारा बना बहुत अच्छा, हमारी बॉन्डिंग है, हम लोग एक दूसरे को बहुत पहले से ही जानते हैं और Srishti is a very good friend of mine. तो हम लोग जब वहाँ पे गए और प्रोफेशनली जब हमने शूट स्टार्ट किया तो काफ़ी, it's like I said, it's a love song, तो काफ़ी सारे मोमेंट्स ऐसे थे जहाँ पे हम लोग एक दूसरे के साथ अनकंफर्टेबल भी हो रहे थे, Because और जो डायरेक्टर थी वो बार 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 चिल रही है, no we are not getting the feel, we are not getting the feel.
अनकम्फर्टेबल था।
And then Srishti को तो एक टाइम पे ऐसा गुस्सा आया ना, and she holded me like come here, और उसके बाद जो उन्होंने वो शॉट दिया, it came out really well, and the director Utkarsha, she was very happy with the shot. Sari वाली बात मैं बताना चाहता हूँ, उनका एक कॉन्सेप्ट था कि शिफॉन साड़ी हो और ऐसे हवा में उड़े, बैकग्राउंड क्योंकि थोड़ा गोवा टाइप का था तो वो था, बट वो उतना हो नहीं पाया because ना तो सृष्टि को साड़ी बांधनी आती है, ना ही उत्कर्षा को आ रही थी और ना ही किसी डीओपी को आ रहा था। तो बहुत तगड़ा स्ट्रगल रहा है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा, but she managed it so well, right?
<laughs>
हाँ मैम, ये love song है, रियल लाइफ में तो लव एक अलग होता है, पर वीडियो शूट की मैं बात करूँ तो उसमें किस तरह लव आपका देखने का मिलेगा इसके अंदर?
लाइक उसमें किस भी हैं थोड़े और हम काफ़ी क्लोज भी दिख रहे हैं वहाँ पे, तो आप वीडियो में देख सकते हैं वो।
And it's a eternal love story, एक रियल लव जिसको हम कहते हैं कि हर किसी के ज़िंदगी में एक फर्स्ट लव होता है जो कि एक स्पेशल लव होता है, और ये उसी लव के ऊपर है कि इंसान एक लव के बाद दूसरे इंसान के बारे में सोचने में काफ़ी वक्त लगा देता है या तो ज़िंदगी में कभी सोच ही नहीं पाता है। तो ये पहले प्यार और फर्स्ट लव की कहानी है कि कितना प्योर होता है और कितना स्ट्रांग होता है वो बॉन्ड, उसके बारे में दिखाया गया।
पहला प्यार हमेशा देखते हैं कि वो हमेशा टूट जाता है, बिखर जाता है, तो क्या ये गाना जो है वो चलेगा? फोटोज फैंस पसंद करेंगे इसको?
वो बिल्कुल करेंगे, जैसा मैंने आपको बताया कि there is a twist in the song, एक गाने की कहानी के अंदर एक ट्विस्ट है। जब आप गाना देखेंगे हमारा जाकर तो आपको पता चलेगा उसके बारे में।
हर एक गाने में या मूवी में एक मैसेज देना चाहते हैं जिनमें उनमें लीड रोल होता है, काम करते हैं, तो आपके इस गाने के माध्यम से क्या मैसेज मिलेगा दो प्यार करने वालों को?
बताइए, any message would you like to give?
आप
मेरी तरफ से सभी लोगों के लिए मैसेज ये है from this song is that you know it's a love song. अगर आप इस गाने को देख के इंस्पायर हो रहे हो, अगर इस गाने के साथ आप रिलेट कर सकते हो, तो मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग सक्सेसफुल हैं जो हम करना और क्रिएट करना चाहते हैं। और गाने से हटकर जो मेरा मैसेज ये है कि फॉर ऑल the youngsters, जिनको भी लगता है कि वो उनके अंदर कैपेबिलिटी है या कुछ है, वो अपने ड्रीम्स को अपने अंदर दबा के ना रखें। Whatever you feel like, if you think that you are capable enough, go ahead and do it. और उसके बारे में आप रोकें नहीं। और हमारी कंट्री इंडिया को हमेशा स्वच्छ रखें, क्लीन रखें, ये मेरी तरफ से एक मैसेज होगा।
गाना कहाँ पर देखने को मिलेगा, कब इसकी रिलीजिंग है सर?
जो तुम और मैं सॉन्ग है, सृष्टि आप बताओ कहाँ मिलेगा? देख,
यूट्यूब पे देख सकते हैं, the grey production के नाम से है। गाने का जो बोल है तुम और मैं ऑफिशियल।
सो तुम और मैं ग्रे प्रोडक्शन के नाम से एक चैनल है, वहाँ पर आपको मिलेगा वो गाना। So all you need to type is तुम और मैं बाय ग्रे या फिर सॉन्ग बाय mr grey, जो भी आप करोगे।
इमेज में येलो हमारी ट्यूनिंग भी है, वो दिख जाएगी।
तो रिलीज कब होगा सर गाना?
हाँ, सो ये रिलीज़ हमने 2 वीक्स पहले कर दिया है और अभी अच्छा खासा हमें व्यूज़ भी मिल गया है। It cross 7K, 7,000 views in YouTube from past 2 weeks, दो हफ्ते के अंदर ही। और काफ़ी खुशी है हमें कि लोग इसको बहुत पसंद कर रहे हैं और अभी भी व्यूज़ के काउंट जो है वो बढ़ते ही जा रहे हैं, तो वो एक खुशी है।
Thank you.
जाने न जाने क्यों आज दिल कह रहा, जाने न जाने क्यों आज दिल कह रहा, बादलों पर करके सुबह चलो चांद पर बिताए रात। TumAurMain चलो आओ चले, TumAurMain चलो आओ चले। आँखों से ये बातें हो, ख्वाबों में तुम ही आते हो, वैसे ही तुम मिलना हमसे, तुमसे बस अब ये वादे हो। तुम ही हो मेरे लिए, तुम ही हो मेरे लिए।
हेलो।
बेटा तू ठीक है ना?
हाँ, मैं ठीक हूँ।
ग्रे को गुजरे हुए बहुत टाइम हो गया है बेटा, अब तो तू वापस आ जा।
TumAurMain चलो आओ चले।